जी, शिक्षण के 3 पार्ट है, भौतिक, शैक्षिक, सहशैक्षिक। सबसे फोकस जिस पार्ट पे होता है वो शैक्षिक है, परंतु दोनों जो उसके सब पार्ट्स हैं, सहशैक्षिक और भौतिक, इसके बिना शैक्षिक में 100% उपलब्धि नहीं मिल सकती। तो मैंने इन तीनों में तारतम्य स्थापित करने की कोशिश की। लिमिटेशंस थी गवर्नमेंट्स की तरफ से, तो तीनों का तारतम्य बैठे और अपना जो मूल उद्देश्य है शैक्षिक प्रगति का वो सटीक बैठे, इसके लिए मैंने जितने संसाधन थे उनका उपयोग करते हुए भौतिक सुविधाएं जुटाई, जितनी मेरी लिमिटेशंस थी। इसके अलावा शिक्षण को रुचिकर बनाने के लिए कि बच्चे की रुचि क्या है, टीचर का प्रोसेस क्या है और उनका जो उद्देश्य है वो बच्चों में कितना सफल हो रहा है, इन तीनों को बिंदुओं को सामंजस्य बैठाते हुए मैंने प्रयास किए। और शिक्षण में जैसे TLM का जो प्रयोग है, बच्चों की रुचि के अनुसार बच्चा क्या चाहता है, मेरा फोकस यही रहता था कि बच्चा क्या चाह रहा है, बच्चे की ज़रूरत क्या है और शिक्षक उस ज़रूरत के मुताबिक अपना प्लान तैयार कर रहे हैं। और मेरा प्रयास ये रहा कि भाई आप लोग अपनी अपनी रुचि की चीज़, वो जो आपको ज़रूरत की चीज़ है वो बता दीजिएगा कि आपने कौन कौन से लेसन्स जो सेलेक्ट किए हैं जिसमें आपको बेहतर TLM की ज़रूरत है, उसको पॉइंट आउट करके एक लिस्टिंग दे दीजिए। टीचर्स ने उसमें थोड़ा सुविधा समझी, भाई ठीक है ये सर जो कह रहे हैं वो भी ठीक बात है, तो उन्होंने एक लिस्ट बना करके मुझे दी और उस लिस्ट के मुताबिक मैंने उनको सामग्री उनको एट प्लेस क्लासरूम में प्रोवाइड कराई। तो मेरी ये प्रयास रहा कि शिक्षण में जो मूल उद्देश्य है, चूँकि मैं ज़्यादा प्रबंधन से जुड़ा हुआ हूँ, तो मूल उद्देश्य टीचर्स के साथ बात करने में ये रहा कि जो चीज़ बच्चे में आनी चाहिए, आपका आउटपुट आप क्या लेकर के चल रहे हैं, वो चीज़ सटीक बैठ जाए। इसके लिए जैसे जो आप लेसन पढ़ा रहे हैं या कोई शिक्षण बिंदु है आपका, उस पर आप अन्य गतिविधि पर उसके इर्द गिर्द बातचीत ज़्यादा कीजिए। पेड़ के बारे में बता रहे हैं तो पेड़ जो है वो पेड़ का मॉड्यूल्स जो है या और जो TLM बना करके उसके आसपास की परिवेश की जानकारी से, क्योंकि बच्चा परिवेश से जुड़ा हुआ होता है और अगर उसी चीज़ को शिक्षण को परिवेश से जोड़ दिया गया तो वो शिक्षण बड़ा प्रभावी होता है। मेरा अनुरोध ये रहा कि आप डायरी भरिए, सटीक भरिए। आपको अगर एक उद्देश्य में 7 दिन लगाने हैं, किसी शिक्षण उद्देश्य में आपको 7 पीरियड लगाने हैं तो लगने दो। पाठ्यक्रम पूरा कराने में इस पे फोकस नहीं है। अपना उद्देश्य ये है कि जो बच्चों की जो मूल मूल जानकारी है इस पाठ्यक्रम के बारे में, उसको ओवरऑल आप अपने दिमाग में लाइए और वही चीज़ आप अपनी दैनिक डायरी में लिखिए जो आपको करवानी है। और जितना आप होमवर्क चेक करें उतना ही आप डायरी में मेंशन करिए। साप्ताहिक जो प्लानिंग है उसमें भी आप उतनी चीज़ लिखिए जो आपके माइंड के अंदर जो आपका स्ट्रक्चर बना रखा है, और उसी को रिटर्न में आप अपनी डायरी में लिखें। और मतलब फॉर्मेलिटी पूरी करना डायरी का उद्देश्य नहीं होता था। जबकि पहले टीचर क्या करते थे कि डायरी भर ली, डायरी में कुछ और भरा हुआ है और वहाँ मौके पर कुछ और ही पढ़ा रहा है, तो उससे क्या फ़ायदा। मेरा जो उद्देश्य रहा ये रहा कि डायरी में आप वही चीज़ लिखिए अपनी प्लानिंग में जो आपको करना।